नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आप जानेंगे पंजाब के एक ज़बरदस्त bus body builder Sutlej Motors के बारे में। इस कंपनी की शुरुआत 1935 में हुई थी। शुरुआती दिनों में ये कारपेंट्री वर्कशॉप हुआ करता था, जहाँ पर बैलगाड़ियाँ और लकड़ी का सामान बना करता था। 1958 में ये company wooden truck body business में उतर चुकी थी और ये कंपनी वुडन ट्रक्स को बनाती थी। सात साल गुजर जाने के बाद 1965 में इस कंपनी का नाम सतलज मोटर्स रखा गया और इस कंपनी ने वुडन बस बॉडी बनाना शुरू कर दिया था। 1970 में कंपनी ने अपने बसेस में कर्व ग्लास को इंट्रोड्यूस किया, जो इंडस्ट्री में एक नया कंसेप्ट था और साथ ही साथ ये डिज़ाइन बसेस का लुक भी बढ़ाता था। 1976 में सतलज कंपनी ने पंजाब की पहली एयर कंडीशन बस को लॉन्च किया था और इस बस को सिर्फ़ 38 दिनों के अंदर डिज़ाइन और मैन्युफैक्चर करके एक नया रिकॉर्ड कायम किया था। आज भी भारत में बहुत सारे बस बॉडी बिल्डर बस को बनाने के लिए दो से तीन महीने का समय लेते हैं। 1982 में इन्होंने लग्जरी बस को बनाना शुरू किया था, जो मेटल स्ट्रक्चर के साथ आती थी। 1986 में स्वराज और माजदा कंपनी का संगठन हुआ और स्वराज और माजदा कंपनी के बस चेसिस पर बस बॉडी बिल्डिंग का काम सतलज ने शुरू कर दिया था। ये बसेस डायरेक्ट स्वराज कंपनी बेचा करती थी और स्वराज माजदा ये बात जानती थी कि सतलज ही हमारे क्वालिटी कंट्रोल लेवल्स को मैच कर सकती है। 1989 में स्वराज माजदा कंपनी की चेसिस पर इन्होंने एंबुलेंस को बनाया, जो एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। 1992 में सतलज ने एडवांस लग्जरी कोचेस को बनाना शुरू किया, जो ट्यूबुलर स्ट्रक्चर और स्ट्रेच पैनल के साथ बना करती थी। साल 2000 में इन्होंने लेक्सिया बस रेंज को लॉन्च किया, जो एक रियर इंजन इंटरसिटी बस थी। इसी के साथ साथ लो फ्लोर सिटी बस और एयरपोर्ट बस को लॉन्च किया। इनके एयरपोर्ट बस की एक खासियत थी, ये एक फ्रंट इंजन और फ्रंट व्हील ड्राइव बस हुआ करती थी, जैसे आजकल की हमारी कार्स होती हैं। इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कंपनी उस समय में कितनी एडवांस थी। आज ये company hitech deluxe coaches, sleeper bus, airport bus, जिन्हें हम टारमैक बस भी बोलते हैं, और स्पेशल एप्लीकेशन व्हीकल्स को बनाती है। इस कंपनी के डायरेक्टर्स के नाम आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। आज इस कंपनी के पास 30 साल का एक्सपीरियंस है बसेस को मैन्युफैक्चर करने का। थर्टी थाउज़ेंड से भी ज़्यादा बसेस इनकी रोड पर चल रही है। 200 से भी ज़्यादा बसेस इनके ऑपरेटर्स कस्टमर्स है। सतलज कंपनी ने बदलते समय के अनुसार अपने बसेस में बहुत सारे बदलाव किए और अपने बहुत सारे मॉडल्स को लॉन्च किया, जिनमें Sutlej S eleven hundred, Sutlej ultra sleeper, Sutlej mark three airport bus, Sutlej S nine hundred plus, Sutlej high deck bus शामिल है। इसके अलावा इन्होंने कुछ यूनिक बसेस को भी लॉन्च किया था, जिनको बस फैंस सालों साल याद रखेंगे।
जिनमें 2001 साल में इन्होंने ब्लू लाइन्स ट्रैवल्स के लिए एक double decker multi axle bus launch की थी। दोस्तों, मैं साल 2001 की बात कर रहा हूँ, जब इंडिया में मल्टी एक्सल तो बहुत दूर की बात है, रियर इंजन कंसेप्ट भी नया हुआ करता था। ब्लू लाइन्स ट्रैवल्स इस बस को बेंगलोर टू मदुरई रूट पर चलाना चाहती थी, पर तमिलनाडु रोड अथॉरिटीज़ ने इसे मना कर दिया, क्योंकि ये एक मल्टी एक्सल बस थी जिसमें डबल डेक दिया गया था। अथॉरिटीज़ ने इसे एक्सेप्ट तो नहीं किया और रोड सेफ्टी का कारण देते हुए इसे रिजेक्ट कर दिया। पर इस कंपनी ने इस बस को बेंगलोर टू मुंबई रूट पर सक्सेसफुली चलाया और इस बस की काबिलियत को साबित किया।
मैं झुकेगा नहीं साला।
दोस्तों, इस बस की ज़्यादा जानकारी हमें नहीं मिल सकी, इसके लिए हम आपसे माफ़ी चाहते हैं। इसके बाद साल 2008 में सतलज कंपनी का नाम पूरे भारत में पॉपुलर हो गया, क्योंकि बात भी वैसी थी। मर्सिडीज बेंज कंपनी की बसेस अब सतलज बनाने वाली थी, जो एक इंडियन बस बॉडी बिल्डर के लिए बहुत गर्व की बात थी। मुझे वो दिन याद है जब मेरी उम्र नौ साल की थी। उस समय में नीता ट्रैवल्स के पास सबसे ज़्यादा मर्सिडीज बेंज कंपनी की बसेस हुआ करती थी और लोग सतलज के द्वारा बनाई गई बसेस को नीता मर्सिडीज के नाम से जानते थे। मेरी तो बहुत इच्छा थी कि इस बस में सफ़र करने की, पर ऐसा कोई प्लान ही नहीं बना कि मैं इस बस में सफ़र कर पाऊँ। पर दोस्तों, फ्रंट विंडशील्ड पर लगा हुआ नीता का लोगो देखते ही रास्ते पर एक वाइट रीजन जा रहा है, ऐसी फीलिंग आती थी और लोग इसे मुड़ मुड़ कर देखते थे। सतलज कंपनी जालंधर से बिलोंग करती है। इस कंपनी की sleeper bus body building almost 25 lakh रुपए से लेकर 30 लाख रुपए तक जाती है और सीटर बस बॉडी की कीमत 17 लाख रुपए से लेकर 20 लाख तक जाती है। पर यह कीमत ऊपर नीचे हो सकती है क्योंकि रॉ मटेरियल की कीमत बढ़ती रहती है। ये सिर्फ बॉडी बिल्डिंग की प्राइस थी जिसमें हमने चेसिस की प्राइस इंक्लूड नहीं की है। अगर आप ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो आप इनसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। बस ऑपरेटर्स और बस बॉडी बिल्डर्स की जो इन्फॉर्मेशन होती है वो बहुत ही कम जगह पर अवेलेबल होती है और साथ ही साथ उन्हें वेरीफाई करने के लिए और कलेक्शन करने के लिए टाइम लगता है। इसी के चलते टाइम पर वीडियो नहीं आ पा रही है। पर दोस्तों, मैं बहुत कोशिश कर रहा हूँ कि आपको टाइम पर वीडियो दे सकूँ और ज़्यादा वीडियो दे सकूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ ही साथ आपका सपोर्ट ऐसा ही बनाए रखे। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, जय भारत।